आपके लिए कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, तो उसके नब्बे प्लस मार्क्स आएंगे ही आएंगे। हर एक क्वेश्चन आपको इजी आसान लगने वाले हैं। जिस भी बच्चे ने आज इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखा ना, तो वो बच्चा अपने एग्जाम बोर्ड में अच्छे मार्क्स लाएगा मैथ्स में, क्योंकि आज हम लोग देखने वाले मैथ के हर एक चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो भले किसी भी चैप्टर का हो, ट्रायंगल का हो, सर्कल का हो, ट्रिग्नोमेट्री का, किसी का भी हो, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज हम लोग देखने वाले हैं। साथ ही साथ उस चैप्टर की एक्सरसाइज में जितने भी क्वेश्चन है वो देखेंगे और एग्जाम्पल में जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी देखेंगे। तो मेरे साथ साथ आप हर एक क्वेश्चन को टिक लगाते जाना और बाद में जब सभी चैप्टर में टिक लग जाना तो उसको सॉल्व करना। सॉल्व करने में कहीं भी कोई भी दिक्कत आती तो कमेंट करके बता देना, हम भैया आपके लिए हर एक क्वेश्चन के सोल्यूशन अपलोड कर देंगे एक ही वीडियो में। बट आपको कमेंट जरूर करना है, सौ कमेंट कर दोगे तो हम आपके लिए अपलोड कर देंगे। और इस वीडियो को पूरा जरूर देखो, दोस्तों के साथ शेयर करो। तो चलो देखते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
शुरू करते हैं चैप्टर वन से, जिसका नाम है रियल नंबर। अब रियल नंबर की जो एक्सरसाइज है वन पॉइंट वन, उससे पहले आपको कुछ एग्जाम्पल दिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर दिख रहा होगा एग्जाम्पल फर्स्ट, इसको इंपॉर्टेंट करो। यहाँ पर दिख रहा है एग्जाम्पल फोर, ये भी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर एक्सरसाइज वन पॉइंट वन में आ जाओ। यहाँ पर जितने भी रेड कलर से दिख रहे हैं ना, जैसे कि फर्स्ट का थर्ड और फोर्थ, सेकंड का यहाँ पर थर्ड, थर्ड का यहाँ पर थर्ड और यहाँ पर फोर्थ और सेवेंथ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Got it? चलो आगे आ जाओ। अब यहाँ पर आपको लगाना है एग्जाम्पल नंबर फाइव में टिक, और आगे आ जाओ। यहाँ पर लगाना है एग्जाम्पल नंबर सिक्स में, और एक्सरसाइज वन पॉइंट टू के क्वेश्चन नंबर वन और question number three. Question number three का जो थर्ड पार्ट है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बट ये तीनों ही कर लेना, ठीक है। ईजी क्वेश्चन है बट करना ज़रूर। अब आ जाओ नेक्स्ट एक्सरसाइज में, सॉरी अब तो सीधे चैप्टर है जिसका नाम है पॉलिनोमियल। अब पॉलिनोमियल की जो हमारे पास एग्जाम्पल है उनको देख लेते हैं। यहाँ पर है हमारे पास एग्जाम्पल, ओके, यहाँ पर एग्जाम्पल तो इंपॉर्टेंट नहीं दिखे हमें कोई भी, तो एक्सरसाइज टू पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इसको कर लेना, बेसिक क्लियर हो जाएगा। और हाँ देखो, कोई भी चैप्टर उठाना उससे पहले उसके सारे फॉर्मूले को रट लेना, क्वेश्चन क्या क्या रहा है, किस तरीके के फॉर्मूले आने वाले हैं। अगर आपको फॉर्मूले के भी हर एक चैप्टर के फॉर्मूले चाहिए ना तो कमेंट करके ज़रूर बताना, और इस वीडियो में हंड्रेड प्लस लाइक कर दोगे तो हम आपको फॉर्मूले ज़रूर प्रोवाइड करेंगे, हर एक चैप्टर के फॉर्मूले, कि हर चैप्टर में कितने फॉर्मूले लग रहे हैं। अब देखो यहाँ पर एग्जाम्पल थ्री है, पेज नंबर है twenty, example three, page number twenty one, example four, इसको इंपॉर्टेंट कर लो। और यहाँ पर है exercise two point two question number first का आप कर लेना सेकंड और थर्ड, और यहाँ पर हो जाएगा सिक्स, सेकंड का आप कर लेना यहाँ पर थर्ड और फोर्थ। Got it? चलो आगे आ जाओ। अब आ जाओ चैप्टर थ्री में, pair of linear equation in two variable. इसकी जो एक्सरसाइज है थ्री पॉइंट वन, इससे पहले हम चेक कर लेते हैं क्या कोई हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नहीं है। यहाँ पर एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन का पहला जो क्वेश्चन आपको दिख रहा है ये इंपॉर्टेंट है। इसके तीसरे का आपको दिखेगा फर्स्ट, सेकंड, फोर्थ, फोर्थ का दिखेगा आपको थर्ड, सिक्स और सेवेंथ, ठीक है, ये आपको करने हैं।
ओके, अब नेक्स्ट पेज में आते हैं तो यहाँ पर आएगा आपके पास सीधे एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू और एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू के फर्स्ट क्वेश्चन के आपको करने हैं फोर्थ और सिक्स्थ वाले को, थर्ड वाले का आपको करना है सिर्फ फोर्थ। देखो इंपॉर्टेंट सब कुछ है, ठीक है, बट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं। अब आ जाओ एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री में और इसी के फर्स्ट वाले के थर्ड क्वेश्चन में और सेकंड वाले के भी थर्ड क्वेश्चन पे आ जाओ और इसके साथ साथ इसमें लगा लेना फिफ्थ पर। गॉट it, आगे आ जाओ। अब है हमारे पास चैप्टर फोर क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इसका एग्जाम्पल फर्स्ट ये इंपॉर्टेंट है और साथ में है एग्जाम्पल टू ये इंपॉर्टेंट है और साथ में ही एक्सरसाइज फोर पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट पार्ट। Got it. चलो अब आगे आ जाओ फिर से और इसी का है थर्ड वाला क्वेश्चन और साथ में आ जाओ एग्जाम्पल नंबर फाइव, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब एक्सरसाइज फोर पॉइंट टू के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे आ जाओ और यहाँ पर सेकंड वाला, थर्ड वाला और फिफ्थ वाला, साथ में थ्री, फोर और सिक्स, ये सभी हमारे इंपॉर्टेंट है। Got it. अब देखो नेचर ऑफ रूट का यहाँ पर फॉर्मूला लिखा है, रट लेना कितना इजी रहेगा निकालना। अब आगे आ जाओ, यहाँ पर एक्सरसाइज है हमारे पास फोर पॉइंट थ्री और एक्सरसाइज फोर पॉइंट थ्री के क्वेश्चन नंबर वन का ये सेकंड पार्ट आपको करना है और यहाँ पर सेकंड का सेकंड पार्ट करना है और क्वेश्चन नंबर फोर आपको कर लेना है। अब इसके आगे आ जाओ चैप्टर फाइव जिसका नाम है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ठीक है, इसमें आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपको करना है डायरेक्ट एग्जाम्पल नंबर टू, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत छोटा सा है, कर ज़रूर लेना। अब एक्सरसाइज फाइव पॉइंट वन पे आ जाओ और इसका जो थर्ड सॉरी सेकंड और फोर्थ है इसको ज़रूर कर लेना। अब आगे आ जाते हैं और इसी का जो हमारे पास फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन को आपको करना है यहाँ पर इलेवन और ये फिफ्टीन वाला आपको करना है, ठीक है। अब आगे आ जाते हैं हम लोग। अब यहाँ पर हमें करना है एग्जाम्पल फोर और example number six, page number है फिफ्टी नाइन और एग्जाम्पल है एट। अब आगे आ जाओ और यहाँ पर है एक्सरसाइज फाइव पॉइंट टू में आपको सिर्फ क्वेश्चन नंबर थ्री का थर्ड और यहाँ पर ये फिफ्थ दिख रहा है। ये जो क्वेश्चन होंगे ना ये आपको एम सी क्यू में दे दिए जाएंगे, एक नंबर दो नंबर में कुछ ऐसे मिलेंगे, एक दो नंबर से ज़्यादा ये क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। अब क्वेश्चन नंबर फाइव का यहाँ पर सेकंड पार्ट है, क्वेश्चन नंबर सिक्स कर लेना, ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन कर लेना और सेवनटीन और ट्वेंटी भी साथ में कर लेना। Got it. चलो बढ़ते हैं आगे। अब यहाँ पर आपको करना है example number thirteen, example thirteen, example fifteen और एग्जाम्पल सिक्सटीन, ये भी आप करोगे। और साथ में ही एक्सरसाइज फाइव पॉइंट टू को सॉरी फाइव पॉइंट थ्री पे आ जाओ। यहाँ पर फर्स्ट का थर्ड करना है, फर्स्ट का सेकंड करना और थर्ड का आपको करना है fourth, six, eight. Got it. अब क्वेश्चन नंबर इधर आ जाओ सिक्स पे, टेन पे, इलेवन पे, फोर्टीन पे, सिक्सटीन पे और एटीन पे, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो ये सारे क्वेश्चन आपको करने ही करने हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन और ट्वेंटी को ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन आते ही आते हैं। अगर ये क्वेश्चन नहीं आएगा, इससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर आएगा, बट इसको करना ज़रूर। अब आ जाओ यहाँ पर जो ऑप्शनल हमारे पास है फाइव पॉइंट फोर, इसमें आपको फर्स्ट, थर्ड और फोर करना है। और हर एक क्वेश्चन, हर एक एक्सरसाइज का सोल्यूशन आपको मेरे ही चैनल पे मिल जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे जो कि है ट्रायंगल, और ट्रायंगल पे हमारे पास है एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन का थर्ड क्वेश्चन आप देख लेना, ठीक है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बट देख लेना आप। और यहाँ पर है हमारे पास six point two, six point two का सेकंड का यहाँ पर आप थर्ड कर लेना और फोर्थ क्वेश्चन कर लेना, फाइव, सिक्स और नाइन ये भी कर लेना। अब आगे आ जाओ और यहाँ पर एग्जाम्पल है हमारे पास five, example number seven, example number eight. आपको आ जाना है एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट थ्री में, और सिक्स पॉइंट थ्री में कुछ ऐसा खास है नहीं बट आगे है। यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर फोर दिख रहा है, ये भी करना है, क्वेश्चन नंबर एट को भी करना है, इलेवन से लेकर फिफ्टीन तक के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये ज़रूर कर लेना। अब आ जाओ नेक्स्ट चैप्टर में जिसका नाम है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ठीक है। अब इसमें आपको दिखेगा एग्जाम्पल टू ये है, एग्जाम्पल थ्री, और फिर आपको आ जाना है direct exercise seven point one में, जिसमें आपको करना है फर्स्ट का third part, three four sorry four नहीं है, थ्री है और फाइव है, सिक्स का सेकंड है और सेवन है क्वेश्चन नंबर। Got it. हर एक क्वेश्चन के सोल्यूशन आपको मिल जाएंगे, कहीं भी कोई डाउट हो तो आप जाना मेरी वीडियो में और उनसे ज़रूर पढ़ लेना। अब यहाँ पर आ जाओ क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नाइन हो गया हमारे पास और एग्जाम्पल आ जाओ सेवन है हमारे पास और एग्जाम्पल नाइन, एग्जाम्पल टेन, और यहाँ पर एक्सरसाइज सेवन पॉइंट टू के question number two, three, four, five, six, nine, ten, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आते हैं हम लोग इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री। भाई साहब ये जो चैप्टर है ना, ये पूरे चैप्टर ही भैया हमारे फॉर्मूला बेस्ड। अगर आपने फॉर्मूला अच्छे से नहीं रटा, बेसिक नहीं समझा, तो ये आपके लिए ना सरदर्द बन जाएंगे। अगर आपने इसको रट लिया, घोल के पी गए फॉर्मूला बेसिक को, तो भैया ये इजी से आसान हलवा लगने लगेगा आपको। Got it. तो चलो यहाँ पर इसका भी सोल्यूशन पड़ा हुआ है चैनल पे, आप देख लेना। एक्सरसाइज एट पॉइंट वन के question number two, four, five, nine और टेन, इलेवन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। देखो ट्रिग्नोमेट्री को अच्छे से पढ़ लेना तो बहुत ही लाभदायक रहेगा, क्योंकि इलेवेंथ में भी आने वाली है। अब यहाँ पर एग्जाम्पल को चेक करते हैं, कोई भी नहीं है। एक्सरसाइज एट पॉइंट टू का फर्स्ट का यहाँ पर आपको देखना है फोर्थ, फिफ्थ, सेकंड का थर्ड और थ्री और फोर, ये क्वेश्चन आपको लगा देने हैं।
साथ ही साथ आपको एक्सरसाइज एट पॉइंट थ्री में क्वेश्चन नंबर टू और थर्ड का आपको सेकंड और थर्ड, फोर्थ का आपको one two sorry one three और फोर फाइव ये सारे करने हैं, साथ में सिक्स भी करना है और आपको नाइन नंबर भी इसी का करना है। अब question number nine sorry chapter nine पे आ जाओ, सम एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री पे, और इसमें एंगल ऑफ एलिवेशन और एंगल ऑफ डिप्रेशन, बस दो चीज़ का ही ध्यान रखना है। इन दो चीज़ से और बेसिक फॉर्मूले से ये पूरी एक्सरसाइज आसान बन जाती है। कैसे बनती है वो तो आपने पढ़ी ही होगी हमारे साथ। एक्सरसाइज नाइन पॉइंट वन में आ जाओ, इसका जो क्वेश्चन नंबर टू है ये इंपॉर्टेंट है, थ्री इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर जो सिक्स है ये भी इंपॉर्टेंट है। साथ में nine, twelve, thirteen, fourteen, fifteen important है। ये चारों हमारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, चार नहीं ज़्यादा हो गए यहाँ पर तो। अब आ जाओ यहाँ पर चैप्टर टेन जिसका नाम है सर्कल। सर्कल में भाई साहब हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। देखो पहले तो इसका बेसिक पढ़ लेना, फिर एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन के क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर को लगा लेना, ओके। साथ में ही आपको एग्जाम्पल वन भी लगाना है और फिर आपको एग्जाम्पल टू भी लगाना है, और यहाँ पर एक्सरसाइज टेन पॉइंट टू का question number two, three, five, eight, nine, eleven, twelve, thirteen लगाना है, ठीक है। चलो आप कहोगे भैया ये तो पूरी एक्सरसाइज करा रहे हो, हाँ रिवीजन भी होगा, बट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। NCERT जो ये बुक है ना, ये आपके बोर्ड के लिए ही बनी है, इसी से रिलेटेड रहता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर जो चैप्टर इलेवन है इसका नाम है एरिया रिलेटेड टू सर्कल। अब इसमें आ जाओ, इसमें आपको एग्जाम्पल वन दिख रहा है, एग्जाम्पल टू है यहाँ पर, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। Exercise eleven point one question three five seven eight eleven thirteen, ये भी इंपॉर्टेंट है, गॉट it. अब यहाँ पर चैप्टर ट्वेल्व पे आ जाओ और ये जो चैप्टर है ये है सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। बहुत ही इजी से आसान वाला चैप्टर है, बस आपके इसमें फॉर्मूले को रटना पड़ेगा। फॉर्मूला रट लिया, फ्री के नंबर मिल जाएंगे। चैप्टर ट्वेल्व जिसका नाम है, जिसमें क्वेश्चन है four five sorry exercise twelve point one का question four, question five, eight और नाइन, गॉट it. अब यहाँ पर एग्जाम्पल सिक्स, अब यहाँ पर आ जाओ, एग्जाम्पल सेवन में भी टिक लगा लेना, और यहाँ पर है एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट टू। इसमें आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन हमने पहले ही बताया था जब एक्सरसाइज सॉल्व कराते हैं वो था थ्री वाला, साथ में फाइव और सेवन को भी लगा लो। अब आ जाओ चैप्टर थर्टीन स्टैटिस्टिक में, इसमें देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल वन पढ़ लेना, इसमें तो भैया फ्री के ही नंबर है, बहुत बेसिक है। आ, ये मानो यहाँ पर आपको मीन, मीडियन, मोड, बस यही तीन आपको पढ़ने हैं। अगर ये तीनों आपने फॉर्मूले ही सिर्फ रट लिए ना तो काम हो जाएगा आपका। चलो, क्योंकि पता है फॉर्मूले के भी नंबर मिलते हैं, एग्जाम्पल थ्री भी है। अब यहाँ पर एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट वन के क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाओ, हर एक स्टेप के आपको नंबर मिलने वाले हैं। फाइव में आ जाओ, सिक्स पे आ जाओ और एट पर आ जाओ, इन सभी को टिक लगा लो। अब यहाँ पर है thirteen point two question number three, four, six, और फिर यहाँ पर आपको देखना है example number seven, got it. और यहाँ पर आ जाओ exercise thirteen point three question number two, question number three, question number four पर, गॉट it. बहुत ईजी से आसान, सिक्स और सेवन, सेवन नहीं सॉरी सिक्स, सिर्फ सिर्फ सिक्स है। अब इस बुक की लास्ट एक्सरसाइज या फिर बोलो लास्ट चैप्टर पे आ जाओ, जो कि है प्रोबेबिलिटी, जो कि है चैप्टर फोर्टीन। इसमें भी कुछ भी नहीं करना है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस से आपको फ्री के नंबर मिलेंगे। चलो एग्जाम्पल आपको दिख रहा होगा यहाँ पर सिक्स वाला, इसको इंपॉर्टेंट बना ही लो और साथ ही साथ आगे आ जाओ। इसके बाद देखते हैं क्या है, खुल जा सिम सिम। चलो यहाँ पर है ट्वेल्व, ये है हमारे पास थर्टीन, और फिर आ जाओ chapter fourteen sorry exercise fourteen point one पे। Question number two, question number four, six, twelve, fourteen, fifteen और eighteen, nineteen, twenty, twenty two, twenty four और ट्वेंटी फाइव। ये सभी मोस्ट इम्पॉर्टेंट आपके क्वेश्चन थे जो कि मैंने आपको बता दिया है। अभी भी आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम आती है या फिर इन सभी क्वेश्चन के आपको सोल्यूशन चाहिए ना, तो इस वीडियो में कम से कम हज़ार लाइक करवा देना। अगर हज़ार लाइक करवा देते हो तो जनाब इसके हर एक क्वेश्चन के सोल्यूशन आपको हम प्रोवाइड करवा देंगे। Got it.